नमस्कार, knocking news डॉट कॉम में आपका स्वागत है। आज मैं CORONAVIRUS पर एक खबर लेकर आया हूं और खबर बहुत अहम है। सिंगापुर से ये खबर आई है। ये एक डाटा है जो बहुत चौंकाने वाला है। सिंगापुर के अंदर वैक्सीन लगाने के बावजूद बड़ी संख्या में लोगों को CORONAVIRUS हो रहा है। ये संख्या इतनी बड़ी है कि आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। अब चूंकि सिंगापुर में vaccination भी बहुत ज़्यादा हुआ है, इसलिए जाहिर बात है जब ज़्यादा लोग वैक्सीन लगवाएंगे तो वैक्सीन लगाने के बाद इन्फेक्शन होने का परसेंटेज भी ज़्यादा आएगा। ये होता है। एक खबर मेरे पास और आई थी स्कॉटलैंड की, जिसमें ये बताया गया था कि वैक्सीन लगाने, चूँकि उसको आज प्रशांत भूषण ने ट्वीट भी किया है इसलिए, लेकिन वो खबर जिस वेबसाइट से आ रही है उस वेबसाइट को लेकर बहुत ज़्यादा उस, उसको इस प्लेटफॉर्म पे मान्यता नहीं मिली हुई है। हो सकता है कि उस वेबसाइट का मैं जिक्र करूं या उसकी खबर का जिक्र करूं तो शायद जो है वो ये वीडियो, अ, कम्युनिटी स्टैंडर्ड्स के ख़िलाफ़ माना जाए, इसलिए मैं इस पर कुछ नहीं बताऊंगा। बहरहाल प्रशांत भूषण ने आज ट्वीट किया है स्कॉटलैंड के डाटा को लेकर। क्या डाटा है वो आप अपने आप समझिएगा, लेकिन बहरहाल डाटा जो है वो कुछ बहुत कुछ ऐसा कर रहा है। लेकिन ये आज मैं जो बात करने वाला हूँ वो बात करने वाला हूँ कि वैक्सीन लगने के बाद लोग इन्फेक्ट हो रहे हैं, कितने लोग इन्फेक्ट हो रहे हैं। डाटा सिंगापुर का है, कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सिंगापुर अमीरात के बाद दुनिया का सबसे ज़्यादा टीकाकृत देश है। ऐसा देश है जिसमें दुनिया में नंबर दो पे सबसे ज़्यादा लोगों को टीका लगा हुआ है। सब्सक्राइब करिए, लौट के आते हैं। वैक्सीन को लेकर एक और दुख खबरी आ गई है, बुरी खबर आ गई है। कोरोना है भी या नहीं है, ये हमारे देश को गुलाम बनाने की कोशिश है। जो आपके जीने की पहली शर्त होगी आपको वो करनी ही होगी। और विचलित करने वाली खबरें, सबसे ज़्यादा मुनाफा बाजार को हो रहा है। वायरस है उसका हवा में खुल जाना, इससे बड़े सवाल खड़े हो गए हैं। इस पर बातचीत करेंगे, कहीं मत जाइएगा। नमस्कार। सिंगापुर मतलब समझिए कि बहुत अनुशासित देश, एक छोटा समझ लीजिए कि दिल्ली जैसा ही थोड़ा बड़ा देश है, एक सिटी है लेकिन वो देश भी है, और वहाँ अनुशासन बहुत सख्त है और पूरी दुनिया वहाँ का जो प्रशासनिक सेटअप है उसको बहुत ज़्यादा मान्यता देती है। और वहाँ पे आदमी जो है वो कंपोनेंट है, आदमी एक मशीन के पुर्जे की तरह है, भारत की तरह बिल्कुल आज़ादी नहीं है कि आप कहीं पे भी आप सो लें, आराम कर लें, जो आपका मन हो कर लें, नहीं। जो प्रशासन ने वहाँ व्यवस्था बना दी है उसमें ही आपको रहना होता है, उसमें भी आपको जीना होता है। जब CORONAVIRUS आया तो पूरी दुनिया में जो है वो तरह तरह के इंतज़ाम हुए, और जब ये बात पता चली, ये बताया गया कि वैक्सीन CORONAVIRUS का अकेला तोड़ है, तो युद्ध स्तर पर सिंगापुर उसमें जुड़ गया। इजराइल विजराइल को तो लोग वैसे ही ग्लोरीफाई करते रहते हैं, उसके बहुत सारे पॉलिटिकल रीजन भी हैं, लेकिन सिंगापुर दूसरे नंबर पे दूसरे नंबर पे सबसे बड़ा ऐसा राष्ट्र बना है यूनाइटेड अरब अमीरात के बाद जिसने अपने यहाँ पर vaccination किया। सिंगापुर ने टीकाकरण में संयुक्त अरब अमीरात के बाद सबसे ज़्यादा जोशो खरोश के साथ में हिस्सा लिया और अपनी 75 फीसदी आबादी को वैक्सीनेट कर दिया। जिस जगह पे 75 फीसदी लोग वैक्सीनेट हो जाएं, उस जगह को लेकर जब डाटा ये आए कि 75 फीसदी ही लोग जो है वो टीका लगवाने के बाद संक्रमित हो गए हैं, तो आप उस स्थिति की कल्पना कर सकते हैं जिसके आधार पर आप ये मान सकते हैं कि भारत में अगर आज टीकाकरण जो है मान लीजिए 20% हुआ है और 20% लोग ही टीका कराने के बाद संक्रमित निकल रहे हैं, तो 75% आबादी में 75% लोग टीका कराने के बाद संक्रमित निकल रहे हैं, तो इसका मतलब आप लगा सकते हैं क्या होता है। बहरहाल सिंगापुर में जो है करीब सत्तावन लाख लोगों को वो टीकाकरण कर चुके हैं, उनकी आबादी उसी हिसाब से तो काफ़ी है। एक हज़ार छियानवे लोकल लोग जो हैं, स्थानीय लोग हैं, उनके अंदर जो केसेस पाए गए हैं पिछले 28 दिन में, बता रहा हूँ मैं आपको, ये 75 फीसदी लोग सिर्फ 28 दिन में इन, इन्फेक्ट हुए हैं, टीका लगाए हुए। तो इसमें से 44 फीसदी लोग पूरी तरह से टीकाकृत थे, 30 फीसदी लोग पार्शली टीकाकृत थे और 25 फीसदी लोग अनवैक्सीनेटेड थे, जो इसमें इस बार जो 28 दिन में जो मामले आए। जब ये डाटा आपके सामने आता है ना, तो इसके बहुत सारे बहुत सारे मतलब और निहितार्थ होते हैं। एक निहितार्थ इसके अंदर से और निकल के आ रहा है। इसके अंदर जो एक चीज़ छिपी हुई है वो ये छिपी हुई है कि अगर आपने टीका लगवा लिया है तो भी CORONAVIRUS आपके अंदर नहीं जाएगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। इसका मतलब ये ना निकालें कि आपको टीका लगवाने से मैं रोक रहा हूँ या आपके अंदर टीके के प्रति भय पैदा कर रहा हूँ, क्योंकि एक बहुत सीनियर journalist हैं, कभी हमारे साथ आज तक में ही होती थी, आजकल जो है वो आ, कुछ बिजनेस का कुछ अपना उन्होंने यूट्यूब पे शुरू किया है, तो मुझसे पूछ रही थी कि आप लोगों को वैक्सीन हेजिटेंट बना रहे हैं। मैंने कहा नहीं, बिल्कुल नहीं, नो बिग नो, ये मैंने बिल्कुल लिखा था। तो मैं आपको वैक्सीन हेजिटेंट नहीं बना रहा हूँ, मैं आपको ये भी नहीं कहना चाहता हूँ कि वैक्सीन की तरफ से आप दूर भागें, लेकिन इसके अंदर कुछ दूसरे संदेश हैं। दूसरा संदेश ये है कि टीका लगना के बाद भी आपको संक्रमण हो सकता है। 100 में से 100 एक्सपर्ट ये बात कहते हैं। जो वैक्सीन के हिमायती हैं वो भी कहते हैं और वैक्सीन के विरोधी भी कहते हैं। टीका लगने के बाद आपको संक्रमण हो सकता है। संक्रमण होने के बाद में आप दूसरों को भी संक्रमित कर सकते हैं। टीका लगने के बाद आप ज़्यादा लापरवाह होते हैं, आपके अंदर सिम्टम्स कम आते हैं, तो आप दूसरों को ज़्यादा संक्रमित कर सकते हैं। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जो भारत में एक भ्रम फैला हुआ है, आम तौर पे लोगों को, जिन लोगों को टीका लगाने के लिए दबाव डाला जा रहा है, उनको ये लिखा जा रहा है कि भाई अगर आपने टीका नहीं लगवाया तो आप दूसरों के लिए भी खतरा हैं। मेरा कहना यह है कि ये कहना उचित नहीं है कि टीका लगवाने वाला जो है वो दूसरे के लिए ज़्यादा खतरा नहीं है और नहीं लगवाने वाला ज़्यादा खतरा है। दोनों ही स्थितियों में मनुष्य दूसरे के लिए खतरा हो सकता है। जिसने टीका लगवा लिया वो टीका ना लगवाने वाले के लिए ज़्यादा खतरनाक हो सकता है, ना कि टीका ना लगवाने वाला टीका लगवाने वाले के लिए। तो ये भी कॉम्बिनेशन समझ लेना चाहिए। सरल भाषा में और सिंपल तरीके से समझाऊं कि अगर आपने टीका नहीं लगवाया है तो आप दूसरों के लिए कम खतरनाक हैं बनिस्बत की जिन्होंने टीका लगवा लिया है वो ना टीका लगवाने वालों के लिए, क्योंकि जिन्होंने टीका लगवा लिया वो निश्चिंत हो जा रहे हैं और ना टीका लगवाने वाला जो है उसकी वल्नरेबिलिटी ज़्यादा है अकॉर्डिंग टू साइंस। तो अगर वो वल्नरेबिलिटी ज़्यादा है तो इसको तो कुछ होगा नहीं, ये बीमारी उसको देगा तो उसको बहुत कुछ हो जाएगा। अब एक आदमी जिसने टीका नहीं लगवाया है, इन्फेक्शन उसके अंदर आएगा तो उसको तो सिम्टम्स बहुत जल्दी से आएंगे, ज़्यादा आएंगे, तो पहले आइसोलेट हो जाएगा, और कम अगर आए तो वो झट से इधर आपको जो है वो ट्रांसफ़र नहीं कर सकता, क्योंकि आपके पास प्रोटेक्शन है, आपके ऊपर कम असर होगा। तो ऐसी स्थिति में ये कहना कि लोगों ने टीका नहीं लगवाया वो दूसरों के लिए खतरा बन रहे हैं, ये थोड़ा अच्छी बात नहीं है और ये बिल्कुल साइंटिफिक बात नहीं है। इसलिए जो है मैं ये जो सिंगापुर का जो पूरा भी आउटकम आया उसका निचोड़ एक ये भी निकलता है। दूसरी चीज़ मैं आपको ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि भारत जो है एक बड़ा देश है, व्यापक देश है। टीकाकरण के साथ साथ टीकाकरण की जो सिंगापुर की रफ्तार है उससे भी तेज़ रफ्तार से भारत में बीमारी वैसे ही लोगों के अंदर ट्रांसमिट हो रही है और जो लोग इस एसिम्टोमेटिक है उसमें से बड़ी संख्या में लोग टीकाकृत हो चुके हैं, मतलब उन्होंने इंजेक्शन वाला टीका नहीं लगाया है, उनके अंदर इम्यूनिटी आ चुकी है। इसलिए आप ज़्यादा डरने की आवश्यकता नहीं है इस देश में। पैनिक जो है वो आपका दुश्मन है, आप डर जो है वो आपको कुछ नहीं करने देता है, इसलिए डरें नहीं, निश्चिंत रहें और आराम से रहें। ये ध्यान रखें कि इन्फेक्शन को लेकर जो जो सावधानियां हैं वो आपको रखनी ही चाहिए। आपको लोगों से जो एक सोशल डिस्टेंस होता है जिसको कहते हैं वो ज़रूर रखना चाहिए, ताकि आपके पास में कहीं से भी बीमारी ना आ सके। भीड़ भाड़ ज़्यादा ना लगाएं, भीड़ की बाज़ार में ना घुसें, ज़्यादा एडवेंचरस ना हो। मुझे लगता है कि आपको वीडियो ये अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा हो तो ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं। हमारे चैनल को मदद करना चाहते हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन में एक यूपीआई एड्रेस है, उसके ज़रिए आके आप अनुदान दे सकते हैं। नमस्कार, जय हिंद।